तो जो बीजेपी सरकार है ये कांग्रेस की बुराई करती रहती है, ठीक है, इनके पास और बचा ही क्या है।
हम्म।
और गरीब आदमी की जो हेल्प करती है वो भी कांग्रेस सरकार ही करती है।
हम्म।
जैसे कि गरीब आदमी का इलाज की जो नए इलाज होने की जो टीस है वो किसके यहाँ पहुंची? श्री अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री, जिन्होंने चिरंजीवी योजना से गरीब आदमी का एक 25 लाख तक का इलाज फ्री करवाया।
जी। जी बिल्कुल। हम्म।
बेरोजगार, गरीब बेरोजगार को रोजगार दिलाने के लिए मनरेगा योजना लागू की, जिससे कि आम गरीब आदमी को इससे काफ़ी फायदा हुआ, काफ़ी लाभ हुआ।
हम्म। हम्म।
मैं मेरे जो यदि मुझे मौका मिला आगे भी तो मैं हर योजनाओं को गरीब इंसान तक, गरीब जनता तक इनको पहुंचाऊंगा, जितनी भी कल्याणकारी योजनाएं हैं और उनका अच्छे से गरीब आदमी को फायदा मिल सके, लाभ मिल सके।
हम्म। हम्म।
पुरानी पेंशन योजना वापस लागू की, जिससे कर्मचारियों में बहुत अच्छा इसका इफेक्ट पड़ा।
हम्म। उत्साह। जी बिल्कुल। नमस्कार, राजस्थान Samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ। और राजस्थान में जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, हर पार्टी का कार्यकर्ता एडी से चोटी तक जोर लगाने में जुट गया है और अपनी पार्टी के लिए ग्राउंड लेवल पर जाकर अब जनता से फीडबैक मांग रहा है, रिपोर्ट तैयार कर रहा है और हर जगह ये उत्साह चरम पर पहुंच गया है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं rajgarh-Laxmangarhvidhansabha क्षेत्र से अमरचंद मीणा, कांग्रेस कार्यकर्ता हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि rajgarh-Laxmangarh सीट से आपने विकास के लिए, जनता के विकास के लिए बहुत काम किया है, कांग्रेस के जनप्रतिनिधि रहते हुए और कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं आप। इसके अलावा आपने कांग्रेस को क्यों चुना जनता के विकास के लिए, ये मैं जानना चाहूंगी। इसके पीछे आपका क्या विजन रहा?
मैम, कांग्रेस को चुनने का मेरा एक ही एक ही उद्देश्य रहा है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी गरीब को गणेश मानती है, ठीक है ना।
जी।
गरीब आदमी का ये विकास करना चाहती है।
हम्म।
गरीब आदमी जब देखते हैं कि अंतिम पक्ष, अंतिम पंक्ति में, समाज की अंतिम पंक्ति में जो बैठा हुआ है उसको देख सकती है तो केवल कांग्रेस सरकार देख सकती है।
जी बिल्कुल, ये तो आपने सही कहा।
और गरीब आदमी की जो हेल्प करती है वो भी कांग्रेस सरकार ही करती है।
हम्म।
जैसे कि गरीब आदमी का इलाज की जो नए इलाज होने की जो टीस है वो किसके यहाँ पहुंची? श्री अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री, जिन्होंने चिरंजीवी योजना से गरीब आदमी का एक 25 लाख तक का इलाज फ्री करवाया।
जी। जी बिल्कुल।
दूसरी जो योजना लागू की बेरोजगार की, बेरोजगार, गरीब बेरोजगार को रोजगार दिलाने के लिए मनरेगा योजना लागू की, जिससे कि आम गरीब आदमी को इससे काफ़ी फायदा हुआ, काफ़ी लाभ हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तीसरी और जो सब महिलाएं हैं उनको स्मार्टफोन जो दिया है वो भी अशोक गहलोत जी की ही देन है, जिससे कि महिलाएं भी इस मुख्य धारा में जुड़ सकती हो।
जी। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, अ, महिलाओं में एक अलग ही उत्साह देखने को मिला था।
इससे, इसके अलावा गहलोत जी ने यह सोचा है कि कोई भी इंसान, गरीब इंसान भूखा नहीं सोए, इसके लिए उन्होंने एक बहुत अच्छी योजना इंदिरा रसोई योजना लागू की, जिससे कि गरीब आदमी दो टाइम का अपना खाना आराम से खा सके।
हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। तो आप भी अपने क्षेत्र में यही विकास करना चाहते हैं?
तो हाँ, मैं भी, मैं, मेरे जो यदि मुझे मौका मिला आगे भी, तो मैं हर योजनाओं को गरीब इंसान तक, गरीब जनता तक इनको पहुंचाऊंगा, जितनी भी कल्याणकारी योजनाएं हैं और उनका अच्छे से गरीब आदमी को फायदा मिल सके, लाभ मिल सके अधिक से अधिक।
हम्म, हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, एक सच्चे जनप्रतिनिधि की पहचान ही यही होती है, जैसा कि अभी अमरचंद जी ने कहा कि मैं गरीब से गरीब का विकास करना चाहता हूं। अगर कांग्रेस से इनको मौका मिलता है तो ये सारी योजनाएं धरातल पर ले जाकर, गरीब के पास ले जाकर उन सबको फायदा पहुंचाना चाहते हैं। ये एक नेक दिल कार्यकर्ता की पहचान होती है। सर, मैं आपसे एक और क्वेश्चन जानना चाहूंगी कि, अ, जैसे कि कांग्रेस ने पिछले पांच साल को अगर आप देखेंगे तो बीजेपी ने सिर्फ कांग्रेस पर एक ही आरोप लगाया है बार-बार कि आपसी फूट है कांग्रेस में और अंतर कलह मची हुई है, तो इस पर आपकी क्या राय है?
तो जो बीजेपी सरकार है ये कांग्रेस की बुराई करती रहती है।
हम्म।
विपक्ष के पास आ, और, और काम ही क्या है, बुराई के अलावा कोई काम ही नहीं है इनके पास में।
हम्म, हम्म।
अब आप, मैं आपको बताऊं कि पिछले पाँच साल में बीजेपी विपक्ष ने क्या किया, केवल आंखें बंद करके सोते रहे।
हम्म। जी। हम्म।
जब इनकी आंखें खुली तो देखा कि अशोक गहलोत जी राजस्थान, राजस्थान के अंदर विकास की गंगा बहा रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने जैसे ही सरकार बनी तो उन्होंने गरीब किसानों का कोऑपरेटिव लोन, लोन है वो माफ़ किया, पुरानी पेंशन योजना वापस लागू की, जिससे कर्मचारियों में बहुत अच्छा इसका इफेक्ट पड़ा।
जी। हम्म। उत्साह आ गया। जी बिल्कुल।
आप, मैं आपको बताऊं, पिछले पाँच साल तक विपक्ष सोते रहे, आंखें बंद करके सोते रहे।
जी। हम्म।
जब उनकी आंखें खुली तो हमारे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी राजस्थान में विकास की गंगा बहा रहे थे।
हम्म।
जैसे ही सरकार बनी उन्होंने किसानों का कोऑपरेटिव लोन माफ़ किया, पुरानी पेंशन योजना वो लागू की, जिससे कि कर्मचारियों में बहुत अच्छा इसका इफेक्ट पड़ा।
जी। हम्म।
तीसरा, इन्होंने जो मुफ्त दवाइयाँ जो दी, उससे जनता में बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ा।
दवाइयाँ दी। जी। हम्म, हम्म।
केवल राजस्थान सरकार जो कांग्रेस सरकार है वही गरीबों का विकास कर सकती है।
हम्म।
बीजेपी सरकार विपक्ष है, बीजेपी सरकार जो है वो केवल विकास कर सकती है तो अडानी अंबानी का, अडानी का और अंबानी का कर सकती है, बाकी की गरीबों का नहीं कर सकती।
जी। ये तो आपने बिल्कुल सही कहा सर, चाहे से युवा हो, बुजुर्ग हो, बेरोजगार हो, महिलाएं हो या फिर गरीब तबका हो, इन सबके लिए अगर किसी ने काम किया है तो कांग्रेस सरकार है और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी लगातार इनकी सेवा के लिए नई-नई योजनाएं लाते जा रहे हैं। इसके अलावा अगर हम rajgarh-Laxmangarh vidhansabha क्षेत्र की बात करें तो उस क्षेत्र के आप स्थानीय निवासी भी हैं, तो अच्छे से आप जानते होंगे कि वहां ऐसे कौन से काम किए जाने हैं जिनसे इस क्षेत्र का विकास हो, और अगर आपको मौका मिलता है उस क्षेत्र का विकास करने का तो ऐसे कौन से काम हैं, कौन सी योजनाएं हैं जो आप लोगों के लिए लेकर आएंगे?
मतलब विधानसभा क्षेत्र rajgarh-Laxmangarh में मूल जो समस्या है वो education की है, क्योंकि education के सरकारी स्कूलें हैं उनमें जो प्राइवेट स्कूल की भांति उनमें इतनी सुविधाएं उपलब्ध नहीं है।
जी। हम्म।
बिल्डिंग, फर्नीचर, बिजली, पानी, उनकी अच्छी तरह की व्यवस्था हो ताकि गरीब तबके के जो व्यक्ति हैं वो अपने बच्चों को अच्छी तरह पढ़ा सकें।
हम्म। जी।
मेन मुद्दा हमारा ये रहेगा और इसके लिए हम सरकार से संघर्ष भी करेंगे और इसको लागू भी करवाएंगे ताकि अच्छी शिक्षा गांवों में भी बच्चों को मिल सके।
हम्म। जी। हम्म।
दूसरी है ERCP, eastern Rajasthan canal project.
जी।
यदि ये अलवर डिस्ट्रिक्ट में आती है तो हमारे rajgarh-Laxmangarh में भी इसका इफेक्ट होगा और इसके लिए हम संघर्ष करेंगे ताकि पूरा क्षेत्र पानी की समस्या से निजात मिले, किसानों को सिंचाई, डोमेस्टिक घरेलू पानी ये इससे उपलब्ध होगा।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और यदि ये ये योजना और ये प्रोजेक्ट आता है तो इसके लिए ये हरियाली होगी और बहुत अच्छा ये प्रोजेक्ट राजस्थान ये विधानसभा क्षेत्र में लागू होगा, बहुत फायदा पहुंचेगा।
जी। जी। जी, बिल्कुल लोगों तक बहुत फायदा पहुंचेगा क्योंकि छोटे-छोटे क्षेत्र में ऐसी समस्याएं बहुत आम होती हैं, सुनने में आम लगेंगी लेकिन जिनको इन समस्याओं से जूझना पड़ता है वही असलियत जानते हैं कि बिना पानी के राजस्थान में रहना कितना मुश्किल काम है। इसके अलावा कौन से हैं?
इसके अलावा हमारे कस्बा लक्ष्मणगढ़ है, इसमें केवल एक ही मेन रोड है जिसमें कि बड़ा व्हीकल आ जाता है तो वहाँ एक जाम लग जाता है और जाम भी काफ़ी लंबा लगता है।
हम्म। जी।
उसके लिए हम सोचते हैं कि लक्ष्मणगढ़ में एक बाईपास का निर्माण हो, जो अलवर रोड से जालू की रोड और जालू के रोड से कठूमर रोड, जिससे कि हमेशा के लिए शहर में जाम की निजात मिल सके।
जी। हम्म। मिल सके। जी।
और दूसरा यह है कि लक्ष्मणगढ़ के अंदर प्रॉपर में बरसातों में पानी भर जाता है, जो कि ड्रेनेज बहुत इम्पोर्टेंट है, वो ड्रेनेज की भी हम समस्या को सोल्व करेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। जी बिल्कुल। तो देखा आपने किस तरह से एक जनप्रतिनिधि होने के नाते, एक स्थानीय निवासी होने के नाते इन्हें सारी समस्याओं को अ, समाधान आपने इनके मुंह से सुना। और देखिए, अगर आपके क्षेत्र में रहने वाले को ही आप सपोर्ट करेंगे, आगे बढ़ाएंगे, पार्टी तक पहुंचाएंगे, तो ही आपके क्षेत्र का विकास होगा। इस बार ये जरूर देखने को मिला है कि एक प्रमुख मांग उठी जा रही है क्षेत्रों से, विधानसभा क्षेत्रों से, कि जो भी उनके लिए काम करने के लिए उनका प्रतिनिधि चुना जाए वो स्थानीय होना चाहिए, क्योंकि अगर आप उस क्षेत्र में रहेंगे तभी वहां की समस्याओं से अवगत रहेंगे और तभी आप उन समस्याओं को दूर करने के लिए काम भी कर पाएंगे। और हम भी उम्मीद करते हैं कि अमरचंद मीणा जी को अपने क्षेत्र से, यानी कि rajgarh-Laxmangarhvidhansabha क्षेत्र से ये मौका जल्द से जल्द मिले, ताकि वो गरीबों के लिए जिस तरह से, जिस मंशा से, जिस नेक दिल से काम करना चाहते हैं वो पूरी तरह से संपन्न हो। आपकी क्या राय है, आपका क्या सोचना है, कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। कैसा लगा वीडियो ये भी लिखिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। नमस्कार।
नमस्ते।